हलो फ्रेंड्स वेलकम टू एम्टी आए और आज हम लोग इंदौर की जनता से पूछना चाहते हैं सवच भारत अभ्यान के तहट इंदौर की जनता कितनी अवेर है और क्या क्या प्रयास करें वह इंदौर सिटी को क्लीन रखने के लिए वैक्अ जर्जो सवच्छ भारत अभियान उच्वे आपको क्या लगता है वह सार्थक पहल आपको क्या लगता इंदौर में जो है वह सवच्छ था बड़ी है या कम बढ़ी है बहुत बढ़ शुकी लोग इसे तो लोग 75% आपको लग रहा है चिए नोर जो है वह हमारे साथ हम इन से पूछते हैं सर आप कहां से हैं गुद्राद अमदाबाद से हैं सर आप पहले भी कभी इंदोर आये हैं नहीं फॉस्ट टाइम तो आपको क्या लगता है कि जो बजार में डस्विंस वगरे लगाये गए हैं वो परिपूर्ण मात्रा में हैं कम है या नहीं के बराबर है नहीं परिपूर्ण मात्रा में तो सर आपको लगता है कि जो स्वच्छता सर्वेक्षन में है वो इंदोर सर्वोष्ट सर्वोच्च स्थान पर आ सकता है थोड़ा पबलिक को सपोर्ट करना चाहिए गवर्मेंट को तो आ सकता है मतलम नगरपाली का निगम इ अच्छा तो आप सर बाहर से आए है तो आप इंदोर से संतुष्ट है संतुष्ट है कि अपको आपने पिछले साल और वह इस साल के अंदर कुछ डिफेंस दिख रहा है क्लीनिंग वो डिफेंस दिख रहे हैं तो कुछ बोलना चाहिए कि इस बारा अभ्यान चल रहा है अपने जागरत होता है कि इस जगे को जितना साफसुत्रा रगा जाए जिससे बीमारी के भी परेशानी नहीं होती है देखने में अच्छा लगता है बाहर के जो लोग आते हैं वो भी तारीफ करते हैं तो यह सुनकर के हम को हमारे शेहर के बारे में जो प्रतिष्टा मिलत है उससे हमारा मन भी प्रसंद होता है और हम इससे जो अपने साथी लोगे उनको और जागुरुक करते हैं ताकि वो भी इस अभ्यान में शामिल हो और शहर को और स्वच्छ बनाए और गंदगी की जिंदिकी करने की उनको कभी नोबत ही नहीं आए और मन हमेशा ऐसा लगा र सब्सक्राइब करता हूं इसको अपनी आदत बनाए काम नहीं समझे सब्सक्राइब करते हैं जिनकी पिछकारी पीशे आने वाले कार के उपर या लोगों को पर जाती है खास करके उनको सुदरना जरूरी है उनके प्रती जो है अभ्यान भी ऐसा चलाया जाए कि वो भी इस चीज को कुछ समझे बागे सब लोगों को तो समझना ही है पर खास करके उन लोगों को समझना है जो पान गुट का खा करके सड़के गंदी करते हैं बाके पूल मिला करके मारेनी गोर्ण जो अभ्यान चलाया है प्लत जु जागरूपता पेदा हूई है उससे करीप परिव शेहर का हर नागरिक खुश है और धिरे धिरे ये प्रेक्टिस बन जाएगी कि शायद हो सकता है आगा में फ्यूचर दो-तिन मेने बाद इन दो रुग में हमें गंदगी देखने को ही नहीं मिले हर व्यक्ति इतना जागरूप हो जाए मैं एक चीज़ और पूशना जाओंगा जैसे अब आपनलुक चपन पर खड़े वे तो आपने आप आसपार जो डसमीद लगे है गवर्मेंट जो डसमीद लगा रही है तो लोग उनका प्रॉपर यूज कर लें ने सब पेले के कंपर दन में काफी कर वाए है काफी कर रहा है अब परसंट कर रहे हैं बागी दुकांतार भी यहां के जागरों के वह वह वी लोगों को समझाते हैं बच्चे जवरू से नादा निका बच्चे खिरूं को भी इतना नहीं लेकिन जितने बड़े हैं वह तो इस पर ध्यान दे रहा है मैंडम आपको पता है कि इंदोर जो लगता है कि हां में कहीं लगा होता है पोस्टर तो उसको देखके लगता है कि हम एक प्रॉपर अपना अपनी जिम्यतारी निभानी चाहिए अच्छा उतनम आपको यह लग रहा है कि जो गवर्मेंट द्वारा जो सवच्छ भारत की पहल की गई है उससे कहीं ना कहीं मैम जो बजार शेत्रों में डस्ट बीन्स लगाया गए है उनकी मात्रा में वृद्धी हुई है क्या है बिलकुल हुई है और आप उससे संतुष्ट है बहुत बहुत जादा सैटिसफाइड हुए और जो डोर टू डोर कच्रा जो अभी एकटा कर रहे है उसके बारे में क् अच्छा अभ्यान है यह सभी लोग इतना खुश होते हैं कि चलो डोर हमारे पास अधर्वाइस बाइया कभी आ रही है कभी टाइम पर नहीं पंचुलेटी नहीं होते लेकिन यह बहुत अच्छा है कि डोर टू जो गाड़ी जा रही है बाकि लेडी जो हाउस वाइफ जो स्वच्छ भारत सर्वेक्षन 2017 होने वाला है 500 शहर की जो रेटिंग होने वाली है उसमें इंदोर पार्टिसिपेट कर रहा है आपको पता है सर आपको क्या लगता है कि इंदोर में स्वच्छ भारत अभियान जो है वो कहां तक सफल है 80 85 परशन तो सक्सेस है तो जो बजार में डस्ट विंस वगरें लगए हैं उसकी मात्रा परिपूर्ण है आपको मात्रा तो बराबर लगे पर लोग यूज करें तो यूज नहीं करते हैं तो जो नगर पाली का निगम इंदोर की जो पहल है स्वच्छ भारत अभियान की वो कहां तक सफल आपको क्या लग रहा है दिख रही है सफल है दिख रही है रोड पर आप जो डोल टू डोर कच्रा कलेक्ट हो रहा है आप उससे संतुष्ट बिलकुल अहां से हैं सराम अमदाबाद गुजरात से हैं तो आप जो इंदोर में स्वच्छता अभियान जो चल रहा है उससे संतुष्ट है या नहीं खुंग ढ़ले है एकड़ एकडि रहे हैं या कोई दिफुए दे कोई बजारे कले गले या नहीं मिले या संतुष्ट इंदोर नगरंगर पाली का निगम जो अभियान चलारी सवच्छ भारत अभियान और जो सवच्छता सर्वेक्षन 2017 होने वाले आप तो च्वेचल आइ पहले से ज़्यादा सवच्छता में कमी है बहुत पहले से बहुत अच्छा हुआ यह जो गंदी की वह भी चलिए बहुत बहुत दन्यादा यह सब्सक्राइब आपको भी पिछले साल से और इस साल में आपको क्या लगता है कि जो सफाई है वो बड़ी है या कम हुए बिलकुल बड़ी है पहले से बहुत ज्यादा इंप्रूमेंट हुआ है सब्सक्राइब अभ्यान में क्योंकि मैं देखता रहा हूं कि पहले इतनी ज्यादा ना तो जहां पड़ाय पड़ाय रहेगा या कुछ भी मतलब आज की दारिक में इंप्रूमेंट हुआ है साफ सफाई अभ्यान में जहां लोगों में भी नहीं नहीं वह आई है सोच वह भी चाहते है कि सफाई ज्यादा से ज्यादा हो और यदि आसपास कहीं अपने कच्रा या ऐस लगे हैं तो वह एक भरपूर मात्रा में लगे हैं डस्मीन की साब लोग उसका यूज कर रहे हैं आपको उसकार में क्या लगता है अब यूज की जहां तक बात आती है वहां और कोई बंदा उसको यूज नहीं करता है मतला है कि रखा हुआ है यदि वो डिस्टेंस वैस द जो चेंगे सुगे तो 50% से ज्यादा है 60% 70% 75% 70 75% 80 80% पिश्टे साल 10% थे इस पार 95% तो फ्रेंड्स आपने जाना कि इंद और की जनता कितनी अवेरेट स्वाज भारत अभ्यान को लेकर और उनका क्या-क्या मत्त आपने इस वीडियो में देखा तो मुझे उमीद है कि आ राइट कलर का सब्सक्राइब का बटन उसको जाकर प्लीज दवा दीजिए ताकि हम आपके लिए और ऐसी वीडियो दाते रहे चैनल पर